दोस्तों, क्या आपको पता है कि आप दुनिया के किसी भी कोने में बैठ के ऑनलाइन म्यूजिक बना सकते हैं? जी हाँ, ये सब पॉसिबल है। आप कहीं पे भी किसी भी कोने में जाके ऑनलाइन म्यूजिक बना सकते हैं, वो भी सिर्फ एक ब्राउज़र के थ्रू या अपने मोबाइल के थ्रू। सो आज की इस वीडियोज़ में मैं आपको एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में बताने जा रहा हूँ जहाँ पे आप ऑनलाइन म्यूजिक क्रिएट कर सकते हैं। इसके लिए किसी भी डी डब्ल्यूज़ की आपको ज़रूरत नहीं है, मतलब कोई भी आपको फिजिकल सॉफ्टवेयर नहीं चाहिए। सिंपली आपके पास एक ब्राउज़र होना चाहिए, चाहे वो क्रोम हो, मोजिला फायरफॉक्स हो या कोई सा भी इंस्टॉल्ड ब्राउज़र हो आपके कंप्यूटर में या फिर आपके मोबाइल में, तो आप इजीली वहाँ पे जो है अपना ऑनलाइन म्यूजिक क्रिएट कर सकते हैं। सो काफ़ी यूजफुल वीडियोज़ होने वाली है आप लोग के लिए। अगर इस वीडियो में चाहते हैं आप कि आपको काफ़ी कुछ नया सीखने को मिले तो इस वीडियोज़ को जल्दी से लाइक कर देना, और मैं चाहता हूं कि इस वीडियोस को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना। सो चलिए इस वीडियोस को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले आपको जो ये एप्लीकेशन इसके बारे में आपको बता देता हूँ, इस वीडियोस को पूरा देखना और ध्यान से देखना क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले बताता हूँ कौन सा ये सॉफ्टवेयर है और कैसे हम इसको यूज़ कर सकते हैं। सो ये जो सॉफ्टवेयर है इसका नाम है soundtrap. सो जैसे ही आप गूगल करेंगे इसको, यहाँ पे आ जाएगा soundtrap make music online. So simply इस पर आपको क्लिक करना है। देन आपके सामने इस तरह का एक प्रोजेक्ट पेज खुल के आएगा। बेसिकली मेरा ये जो है ऑलरेडी लॉगिन है यहाँ पे, इसलिए आ रहा है, अदरवाइज यहाँ पे हमें लॉगिन करने के लिए या फिर साइन अप करने के लिए आता। सो मेरे केस में ऑलरेडी लॉगिन किया हुआ है तो यहाँ पे ये सारी चीज़ों को यहाँ पे नहीं पूछा इसने। आपके केस में क्या होगा, आपको या तो लॉगिन करने बोलेगा या फिर साइन अप करने बोलेगा, तो आप दोनों में से कोई भी एक चीज़ें कर सकते हैं। देन आप यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं हम इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं। सो इसको यूज़ करना बहुत ईजी है। सिंपली हमें इंटर स्टूडियो पे क्लिक करना है। देन आपके सामने एक और नया प्रोजेक्ट खुलेगा। आप यहाँ पे म्यूजिक अगर ऑनलाइन बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ से म्यूजिक पे जा सकते हैं। अदरवाइज पॉडकास्ट कर रहे हैं यानी लाइव अगर आप कुछ करना चाहते हैं तो यहाँ से आप कर सकते हैं। सो मैं आपको यहाँ पे इसका जो डेमो दे रहा हूँ वो म्यूजिक कंपोजिंग का दे रहा हूँ। सो सिंपली हम यहाँ पे आएंगे, देन आपके सामने इंट्रोडक्शन आता है, सो आप इसको स्किप कर सकते हैं।
Introducing Rhythm Template.
सो सिंपली मैं इसको स्किप कर रहा हूँ। अब सबसे पहले इसका थीम हम चेंज करते हैं, और थीम कैसे चेंज करते हैं उसके बारे में आपको बताता हूँ। सिंपली यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो ये थीम जो है इसका डार्क हो जाता है। सो डार्क में थोड़ा सा अच्छा लगता है, अदरवाइज ये आपकी चॉइस है कि आप इसको ब्राइट रखना चाहते हैं या फिर डार्क रखना चाहते हैं। सो अब बात करते हैं कैसे हम इसको यूज़ कर सकते हैं इस एप्लीकेशन को, जिसको कि हम ऑनलाइन में यूज़ कर सकते हैं, कहीं पे म्यूज़िक क्रिएट कर सकते हैं। ओके, तो ये इसका जो है पूरा का पूरा इंटरफेस है और यहाँ पे इसके सारे ट्रैक्स आते हैं। नीचे के साइड में जो आप देख रहे हैं यहाँ पे आपके रिकॉर्डिंग्स होते हैं यहाँ से, और यहाँ पे आपका टाइमर चलता है जितने सेकंड का या जितने मिनट के वीडियोज़ होंगे। ये जो आप देख रहे हैं ये मास्टर वॉल्यूम है, यहाँ से मास्टर फेडर बोल सकते हैं इसको। टोटल जो यहाँ पे ट्रैक्स आएंगे उसको यहाँ से आप कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पे जो आप देख रहे हैं यहाँ से आप कीज सेलेक्ट कर सकते हैं, आपको मेजर में सॉन्ग बनाने या फिर माइनर में बनाने। फॉर एग्जांपल मेरे को डी मेजर में बनाने तो मैं डी मेजर अपना सेलेक्ट कर सकता हूँ। उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आता है कि हम इसका टेम्पो कैसे सेट कर सकते हैं। सो सिंपली यहाँ पे आके आप इसका टेम्पो सेट कर सकते हैं। जैसे एफ एल स्टूडियो में होता है टैप टेम्पो, वैसे यहाँ पे आप टैप टेम्पो का यूज़ करके टेम्पो डिसाइड कर सकते हैं। तो यहाँ से आप इस पर क्लिक करके टेम्पो ले सकते हैं।
ओके, तो इस तरह से आप टेम्पो ले सकते हैं। देन आता है मेट्रोनोम, जो क्लिक की साउंड होती है वो यहाँ से आप इसको ऑन करेंगे, अदरवाइज़ ये क्लिक की साउंड आपको सुनाई नहीं देगी। देन उसके बगल में एक आता है छोटा सा सेटिंग का ऑप्शन, जहाँ पे आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। काउंट इन कितने बार का आप यहाँ पे रखना चाहते हैं, कितने बार से गिनती होगी वो चीज़ें आप यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ से जो क्लिक की साउंड है उसको यहाँ से बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे क्लिक डिफरेंट टाइप का है, जैसे ये टिक, हाई हैट, क्लेव, इस तरह के यहाँ पे अलग-अलग साउंड्स दे रखे हैं मेट्रोनोम के लिए। सो उसको आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। सो इसका जो लूप्स है अगर इसको आप यूज़ करना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। देन यहाँ पे आपको काफ़ी सारे लूप्स देखने को मिल जाते हैं, क्योंकि ये ऑनलाइन है तो यहाँ पे हज़ारों लूप्स आपको मिल जाएंगे। और इनमें से कोई भी लूप्स अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो उसको यूज़ करके आप यहाँ पे अपना म्यूज़िक क्रिएट कर सकते हैं। सो सिंपली आपको ड्रग एंड ड्रॉप करना है आपके ट्रैक के ऊपर और यहाँ पे वो ऑटोमेटिकली लोड होके आ जाता है। तो इस तरह करके आप डायरेक्टली ट्रैक को यहाँ पे लोड कर सकते हैं। सो चलिए मैं यहाँ से डिलीट करता हूँ। डिलीट करना बहुत ईजी है, यहाँ पे सिंपली यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ से हम इसको डिलीट ट्रैक पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे तो मैंने आपको बता दिया कि ये लुप, लुप्स कहाँ से आपको मिलेगा। देन यहाँ पे एक छोटा सा और ऑप्शन है इनवाइट का, कोलैबोरेशन का। अगर आप चाहते हैं कि आप अपना प्रोजेक्ट किसी दूसरे के साथ शेयर करना चाहते हैं तो यहाँ से आप इनवाइट कर सकते हैं ईमेल आईडी डाल के, तो ये आपका इनवाइट हो जाएगा और जिस बंदे को ये मेल जाएगा वो वहाँ से ज्वाइन करके आपके प्रोजेक्ट को देख सकता है। ओके, तो अब बात करते हैं ट्रैक कैसे क्रिएट करते हैं। सो सिंपली ट्रैक यहाँ से भी हो सकता है क्रिएट, यहाँ से भी हो सकता है। तो मैं यहाँ से करके दिखाता हूँ। एड न्यू ट्रैक पे क्लिक करेंगे, आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शन खुलेंगे। आपको क्या करना है वो आपको डिसाइड करना होगा। वॉइस के लिए चाहिए ट्रैक, या फिर पियानो के लिए, गिटार के लिए, ड्रम्स के लिए, या फिर जो भी चीज़ें लेना चाहते हैं वो सिंपली आप ले सकते हैं। अदरवाइज़ यहाँ पे काफ़ी सारे और भी ऑप्शन हैं, जैसे खुद का अगर लुप्स आप या कोई म्यूज़िक इंपोर्ट करना चाहते हैं तो यहाँ से सिंपली आप जो है वो भी काम कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं आपको यहाँ से इंपोर्ट करके दिखा रहा हूँ। ये मैंने यहाँ पे इंपोर्ट किया तो ये इंपोर्ट हो गया। इस तरह से आप अपना खुद का एकोपेला या फिर कुछ भी इंपोर्ट कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं इस ट्रैक्स को कैसे बनाते हैं। सो सिंपली हम अगर म्यूजिक हमें वोकल रिकॉर्ड करनी है तो सिंपली यहाँ पे क्लिक करेंगे, देन यहाँ पे वॉइस एंड माइक्रोफोन पे क्लिक करेंगे, आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे आपको सबसे पहले यहाँ पे इनपुट दिख रहा है, तो जो भी आपका इनपुट होगा वो यहाँ से आपको सेलेक्ट करना होगा, तभी आप इसको यूज़ कर पाएंगे। यहाँ पे देखिए दोस्तों प्रीसेट ऑलरेडी आ रहा है, कंप्यूटर माइक इन्हेंसर। सो आपके केस में कुछ दूसरा भी सिलेक्ट हो सकता है। तो यहाँ पे आपको वॉइस के अंदर काफ़ी सारे ऑप्शन मिलते हैं, आप क्लीन में रख सकते हैं, कंप्यूटर माइक में रख सकते हैं, या फिर यहाँ पे ड्राई में रख सकते हैं, काफ़ी अच्छी साउंड देता है। और मोबाइल माइक इन्हेंसर में भी आप रख सकते हैं, काफ़ी अच्छी अच्छी साउंड यहाँ पे आपको सुनाई देगी। अब बात करते हैं कि हम कैसे रिकॉर्डिंग्स कर सकते हैं। सो रिकॉर्डिंग करना बहुत ईजी है। आप यहाँ पे आर बटन देख रहे हैं, इस पर आपको क्लिक करना है। देन आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आएगा, पूछेगा आप क्या करना चाहते हैं, हेडफोन यूज़ करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे यस करना है, अदरवाइज मॉनिटरिंग नहीं होगी। मतलब जो आप कान में माइक में कुछ बोलेंगे तो वो आपको कान में सुनाई नहीं देगा। अगर यहाँ पे आप कर देते हैं I am not using headphone, तो आपका जो हेडफोन है वो उसमें आपको कुछ भी सुनाई नहीं देगा। ओके, सो यहाँ पे मैं करता हूँ I am using headphone.
सो, अभी मैं जो भी चीज़ें बोल रहा हूँ वो मुझे मेरे कानों में सुनाई दे रहा है। सो, ऐसे करके आप यहाँ पे सिंपली मॉनिटरिंग कर सकते हैं। देन यहाँ पे आता है बगल में जो बटन है ये ऑटोमेशन का, यहाँ से आप ऑटोमेशन कर सकते हैं। ये वॉल्यूम है ट्रैक का, ट्रैक के कितने वॉल्यूम्स को रखना चाहते हैं। ये जो बटन देख रहे हैं हेडफोन का है, यहाँ से आप सोलो कर सकते हैं हेडफोन्स को, मतलब इस ट्रैक को सोलो कर सकते हैं, बाकी ट्रैक आपका म्यूट हो जाएगा। अगर इस ट्रैक को म्यूट करना है तो इस पर क्लिक करेंगे म्यूट वाले पे, तो ये ट्रैक आपका म्यूट हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे दोस्तों मैं अभी टेस्टिंग कर रहा हूँ अपनी वॉइस को और नॉर्मल मैं बोल रहा हूँ, बाकी अभी आपको सुनाता हूँ प्ले करके। तो यहाँ पे दोस्तों हमने ऑडियो रिकॉर्ड कर लिया है, मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ कि अभी कैसी साउंड आ रही है। ओके, तो यहाँ पे दोस्तों मैं अभी टेस्टिंग कर रहा हूँ अपनी वॉइस को और नॉर्मल मैं बोल रहा हूँ, बाकी अभी आपको सुनाता हूँ प्ले करके। तो देखा दोस्तों आपने काफ़ी अच्छी रिकॉर्डिंग्स हुई हमारी। इस तरह करके आप रिकॉर्डिंग्स कर सकते हैं, जितनी मर्जी यहाँ पे ट्रैक्स ले सकते हैं। अगर आपको ये प्रीसेट अच्छा नहीं लग रहा है तो आप सिंपली इस पर क्लिक करके आप यहाँ से इसको चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मेरे को ये ड्राई रखना है तो मैं यहाँ से ड्राई कर दूंगा तो ये बिल्कुल नॉर्मल साउंड सुनाई देगा। ओके, तो यहाँ पे दोस्तों मैं अभी टेस्टिंग कर रहा हूँ अपनी, तो आप देख सकते हैं काफ़ी नॉर्मल साउंड हमें सुनाई दे रहा है। अगर आप चाहते हैं कि खुद का प्रीसेट बनाना तो सिंपली आप यहाँ से बना सकते हैं। आपको करना क्या है, यहाँ पे एड इफेक्ट में क्लिक करना है, देन आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे एड इफेक्ट में जाके आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं अपने हिसाब से। जैसे कंप्रेसर लगाना है तो यहाँ से कंप्रेसर लगा लीजिए, यहाँ पे आपको इक्वलाइज़र लगाना है तो इक्वलाइज़र लगा लीजिए। इसके लोज मिड हाई इसको आप कंट्रोल कर सकते हैं अपने हिसाब से। और यहाँ पे आके आप और भी दूसरा कोई इफ़ेक्ट लगा सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आपको रूम का इफ़ेक्ट चाहिए, रिवर्ब चाहिए, तो यहाँ से आप इसको लगा सकते हैं। उसी तरह से आपको डिले चाहिए तो यहाँ से आप ये डिले ले सकते हैं या स्टूडियो डिले ले सकते हैं। तो ये आपके ऊपर डिपेंड है कि कैसे आप इसको यूज़ कर रहे हैं। सो ऐसे करके आप काफ़ी सारे इफेक्ट यहाँ पे लगा सकते हैं। ओके, तो मैं इस ट्रैक को बंद कर रहा हूँ। देन अभी बात करते हैं हम इंस्ट्रूमेंट ट्रैक कैसे बना सकते हैं। सो सिंपली यहाँ पे क्लिक करेंगे, देन हम आएंगे पियानो एंड कीबोर्ड्स पे, देन हमारे सामने एक पियानो खुल के आता है। तो इस तरह करके हम पियानो बजा सकते हैं अपने माउस से। अदरवाइज़ हमारे पास ऑप्शन होता है कि हम इसको कीबोर्ड से भी बजा सकते हैं। तो फिलहाल मैं आपको दिखा रहा हूँ कैसे इसके प्रीसेट को चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह के बहुत सारे इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा। आप यहीं से चेंज कर सकते हैं guitar, keyboard, synth, strings. So keyboard में आके आप यहाँ से अपने प्रीसेट को चेंज कर सकते हैं। जैसे ये ग्रांड पियानो पे अभी, तो ग्रांड पियानो का दूसरा प्रीसेट लेना चाहते हैं, इस पर सिंपली क्लिक करके यहाँ पे प्ले का जो बटन है इस पर क्लिक करके आप प्रीव्यू कर सकते हैं। इसी तरह से अगर आपको गिटार के प्रीसेट लेने हैं तो आप यहाँ पे ले सकते हैं गिटार एंड बेस में आके। अदरवाइज़ ऊपर में आपको गिटार एंड बेस का भी ऑप्शन मिलता है तो ये भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। एकॉस्टिक गिटार काफ़ी अच्छा है इसका। ओके, तो ये इस तरह से प्रीसेट लोड हो गया। अब चाहें तो यहाँ पे आप जो है रिकॉर्डिंग्स कर सकते हैं।
सो आप यहाँ पे इस तरह से रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। आपको जितने भी ट्रैक्स चाहिए दोस्तों आप यहीं से ले सकते हैं। कट पेस्ट करना थोड़ा सा बता देता हूँ। सिंपली आपको क्या करना है, जहाँ पे भी कट लगाना है वहाँ पे राइट क्लिक करके यहाँ पे एक ऑप्शन आता है स्प्लिट रीजन, यहाँ पे क्लिक करके आप उस ट्रैक को डिलीट कर सकते हैं। इस तरह से आप राइट क्लिक करेंगे स्प्लिट रीजन, और जो पार्ट आपको नहीं चाहिए उसको सिंपली आप यहाँ से इस तरह से डिलीट कर सकते हैं। दोस्तों इसमें एक और भी चीज़ है, इसके बारे में आपको बताता हूँ। ऑटो ट्यून, ऑटो ट्यून आपने एनटीएस कंपनी का देखा ही होगा, उसी का ये ब्रांड यूज़ कर रहा है। और ये जो कंपनी है soundtrap, ये उसी की ब्रांड यूज़ कर रही है जो ऑटो ट्यून है। तो वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। पिच करेक्शन के लिए आता है, राइट क्लिक करेंगे, ऑटो ट्यून पे क्लिक करेंगे, देन आपका जो भी स्केल होगा यहाँ से आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। सारे नोट आपको मिल जाएंगे मेजर माइनर के, तो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल डी मेजर मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ। अब ऑटो ट्यून कितना रखना है, अगर पूरा हैवी रखना है तो यहाँ पे आप कर सकते हैं। तो ये सुनने में सही नहीं लगेगा क्योंकि हिंदी गाने में बहुत कम ही ऑटो ट्यून यूज़ होता है, सिर्फ पिच करेक्शन के लिए यूज़ होता है। अगर आप पंजाबी या फिर हरियाणवी सॉन्ग बना रहे हैं, भोजपुरी बना रहे हैं, फैक्ट है, इसको आप हैवी रख सकते हैं। दोस्तों आप यहाँ पे एक चीज़ और भी कर सकते हैं, आप चाहें तो लूप मोड में भी इसको लेके आ सकते हैं। यहाँ पे लूप मोड होता है, इसको ऑन करके आप यहाँ से सिंपली जो भी आपको ऑडियो चाहिए जितनी उतनी ऑडियो को सिलेक्ट करके आप लूप मोड में एक्सपोर्ट कर सकते हैं। सो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कैसे एक्सपोर्ट करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको प्रोजेक्ट सेव करना होगा तभी आप एक्सपोर्ट कर पाएंगे। सो सिंपली मैं यहाँ से सेव कर लेता हूँ प्रोजेक्ट, और हमारा जो प्रोजेक्ट है वो यहाँ पे सेव हो रहा है। ये ऑटोमेटिकली मिक्सिंग करता है, जो भी आप वोकल या कुछ भी रिकॉर्ड करते हैं ऑटोमेटिकली उसको मिक्स कर देता है। सो यहाँ पे मिक्सिंग का आपको ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है कि मिक्स कैसी होगी, क्या होगा क्या नहीं होगा, तो वो सिंपली सब काम ये डी डब्ल्यू जे ऑटोमेटिकली करता है। ये ब्राउज़र के थ्रू ही चलता है और ब्राउज़र के थ्रू ये सारा काम ऑनलाइन होता है। सो आपके सारे जो प्रोजेक्ट है वो ऑटोमेटिकली मिक्स हो जाएंगे, ऑटोमेटिकली वो आपके जो है प्रोजेक्ट में सेव भी हो जाएंगे। ओके, तो यहाँ पे हमारा मिक्स हो चुका है। अब सिंपली हम क्या करेंगे, फाइल में आएंगे, देन हम यहाँ पे एक्सपोर्ट में जाएंगे। आपको जो भी प्रोजेक्ट चाहिए वो यहाँ पे एक्सपोर्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मेरे को एम पी थ्री या फिर वेब करने, तो मैं यहाँ से वो सेलेक्ट कर सकता हूँ। चलिए मैं आपको एम पी थ्री में सेव करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे हमने एम पी थ्री में सेव किया, यहाँ पे देखिए ऑडियो हमारा आ चुका है, ये वाला ऑडियो, और इसको मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मैं अपनी ऑडियो टेस्ट कर रहा हूँ रिकॉर्डिंग्स के लिए, और अभी मैं आपको एक्सपोर्ट करके दिखाऊंगा। सो गाइज आप देख सकते हैं हमारी जो ऑडियो है वो यहाँ पे एक्सपोर्ट होके आ चुकी है। और इस तरह से दोस्तों आप अपना एक म्यूज़िक कंपोज कर सकते हैं। सो आई होप कि आज की जो वीडियोज़ है वो आप लोग को पसंद आई होगी, और ऐसी वीडियोज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और नई नई वीडियोज़ देखने के लिए स्टे ट्यून रहिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोज़ में।